चलिए हम एक चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर कह रहे हैं एक क्वेश्चन और आपके टेन ईयर का। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, मैं थोड़ा सा विजुअल करवा देता हूँ जी। क्या कहता है क्वेश्चन देखते हैं, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं ना। कहता है X on two identical house. Sir दो घर बोल दिया ना तो बना लेना फायदे में रहेगा। हाउस प्रॉपर्टी समझ में आ रहा है ना आपको? तो सैलरी से तो इजी है, अभी सैलरी में भी थोड़े कॉन्सेप्ट बाकी है। हाँ हाँ ना, और भी है, एटीजी नहीं और भी कॉन्सेप्ट, रिट्रेंचमेंट, कंपनसेशन वगैरह। मैंने जितना आपके पेपर में आता है वो तो पूरा करा दिया, उसके बाद एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा टाइम पे करेंगे सारा। नहीं तो आपको du ने ना कम टाइम दिया है क्योंकि आपके पेपर भी लेट हुए थे। तो वैसे छः महीना प्रॉपर चाहिए बच्चों को इस सब्जेक्ट को करने के लिए ना। हाँ तो वही है कि आपके साथ तो कुछ भी नहीं हो रहा। अब जो बच्चे आएंगे उसको अगले साल तीन सेमेस्टर देने होंगे, इक्कीस पेपर है उनके अगले बार दो हज़ार तेईस में। सेमेस्टर वन है, सेमेस्टर टू है, सेमेस्टर थ्री है। चलिए एनीवेज करते हैं, ठीक है। एक्स के दो आइडेंटिकल हाउस है, Y you are requested to compute his income under the head of house property to assessment year 2021 and detail of two house H one and H two. ठीक है, एच वन और H two. Municipal value MV आपका है 240, म्युनिसिपल वैल्यू 240, ठीक है सर। आगे फेयर रेंट, टू एट्टी। अब देखो यहाँ हाउस वन कह रहा है ना, तो इसका मतलब दूसरे घर का भी होगा, नीचे दे रखा है, हम बाद में देख लेंगे उसको। रेंट रिसीवेबल, यानी सर यहाँ पे स्टैंडर्ड रेंट नहीं है, तो सर स्टैंडर्ड रेंट नहीं है तो नहीं है, तो एक्सपेक्टेड रेंट तो आ सकता है ना टू एटी। और कहता है रेंट रिसीवेबल पच्चीस हजार, तो ए ट्रिपल आर पच्चीस सौ या पच्चीस हजार, हजार मल्टीप्लाई, कहता है दो महीने के वैकेंसी है तो दस यानी ढाई लाख। चलिए कहता है इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग कैपिटल, आगे की बात है, ये कहानी दूसरी है। म्युनिसिपल टैक्स टेन परसेंट पेड ऑन इकतीस मार्च इक्कीस, क्या एलिजिबल होगा ये? इसने टेन परसेंट पे किया है, तो सर टेन परसेंट हमेशा याद रखना इसका होता है, यानी टू फोर्टी पेड किया है और इसने पेड कर दिया इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस। हम काम कब के लिए कर रहे हैं? एक चार दो हज़ार बीस से लेके इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस। लॉ क्या कहता है, साल में जितना भी पेमेंट करोगे इकतीस मार्च तक या उससे पहले सारा ले सकते हो, तो मिल जाएगा deduction. Interest on borrowing loan, अब देखो कितना आसान क्वेश्चन है, बोल दिया इसने interest on borrowing capital, capital कहता है लोन ले रखा है इसने कितने, छह लाख का, रेज एक चार तेरह में, और construction of the house, construction was start एक चार बारह में, बारह में स्टार्ट हुआ था एंड कंप्लीटेड अठारह में हो गया था। हाफ ऑफ लोन वो रीपेमेंट, रीपेड कर चुका है, रेट ऑफ इंटरेस्ट ट्वेल्व परसेंट है। तो सर थोड़ा सा इंटरेस्ट वाले पॉइंट को मैं थोड़ा सा ऐसे कर देता हूँ, एच टू की डिटेल भर लेते हैं। एच टू कहाँ पे है? गुरुग्राम में है, जिसका municipal value one eighty, municipal taxes, municipal value के बाद सेल्फ ऑक्यूपाइड है, ओके ये सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो फेयर रेंट, वेयर रेंट, बाकी स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है डेढ़ लाख, तो ये सारी चीज़ें हमारे लिए बेकार हो जाएगा। तो डायरेक्ट हम जीएवी निकालते हैं। सर यहाँ पे जीएवी वैकेंसी है, मान लेंगे कि ये वैकेंसी जेन्युइन है, तो ऐसे में हम पूरे पहले बारह महीने का कैलकुलेट करो तीन लाख, और ये कितना कह रहा था गवर्नमेंट दो अस्सी, तो गवर्नमेंट बोलेगा तुम ठीक बोल रहे हो, तो इसका मतलब अब लोअर ले लेंगे। अब यहाँ पे हम माइनस कर देंगे, ये तो हमारा हो जाएगा जीरो। अब माइनस कर देंगे M T, sir M T that is मैंने अलग से निकाला है चौबीस हज़ार, और ये तो ज़ीरो रह गया। सर माइनस करके आ जाएगा हमारा एन ए वी दो लाख छियालीस हज़ार छब्बीस हज़ार टू ट्वेंटी सिक्स माइनस करके, भाई आप सब भी अपना माइनस करके ज़रूर चेक करिएगा। ट्वेंटी फोर ए and twenty four B, twenty four A और ट्वेंटी फोर बी। ये तो आ गया आपका सड़सठ आठ सौ। कितने परसेंट होता है सर? ये तीस परसेंट स्टार्टिंग में हमने बताया हुआ है। अब बात करते हैं बी का। बी को थोड़ा पेचीदा बनाया गया है, इसलिए हम इसको फिर से समझ लेते हैं। क्या क्या कहता है क्वेश्चन में, उसके अकॉर्डिंग कर लेते हैं। सर बी के अंदर कहता है सवाल में कि हमने लोन लिया था एक चार तेरह में, एक चार दो हज़ार तेरह में हमने लोन ले लिया था। और आगे कहता है the construction of this house construction was start एक चार बारह, यानी सर हमने एक साल पहले ही बनाना शुरू कर दिया था, लोन बाद में जरूरत पड़ा ले लिया। तो इसका इस डेट से स्टार्ट कब हुआ, that is not important in the question. खत्म कब हुआ ये इंपॉर्टेंट होता है। स्टार्ट कभी भी करो तुम, लोन ले लिया आपने, स्टार्ट कभी भी करो, मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि वो आपका फिनिश्ड कब हुआ है। कहता है कि और कंस्ट्रक्शन आपका खत्म हो जाता है दस दस अठारह में, तो मैं यहाँ डेट रख लेता हूँ सर, खत्म हो गया दस दस अठारह में। यानी सब जब ये income tax रिटर्न फाइल कर रहा होगा तो जो दो हज़ार अठारह होगा, तो दो हज़ार अठारह में income tax रिटर्न फाइल किया होगा, तो ये बनता है हमारा क्या, सत्रह अठारह उन्नीस, है ना, ये बनता है हमारा अठारह और उन्नीस। अठारह उन्नीस से तो इसको लड़ाई है ही नहीं सरकार से। सरकार से लड़ाई होगी कब से, इकतीस तीन दो हजार अठारह, ठीक है ना। तो अब यहां से यहां तक जो भी टाइम फ्रेम होगा वो सारा पीसीपी माना जाएगा। तो आपका तेरह चौदह, चौदह पंद्रह, पंद्रह सोलह, सोलह सत्रह, सत्रह अठारह, बहुत ज्यादा समय आ गया इसमें, ठीक है ना, ठीक है। अब सर ये कितने हो गए आप, बारह, बारह महीने, बारह महीने, बारह महीने और बारह महीने, टोटल हो गए हमारे साठ महीने का पीसीपी माना जाएगा। आपको समझ में आ रहा है, देखते जा रहे हो, ठीक है सर। अब यहाँ कैलकुलेशन करते हैं हम। कैलकुलेशन अगर हम करते हैं तो आता है हमारा कितना सर, लोन छः लाख इंटू में कितने परसेंट रेट था, बारह परसेंट इंटू में साठ बटे में बारह। हाँ रीपे तो इसके बाद किया है, रीपे कब किया है उसने, हाफ ऑफ लोन इकतीस तीन सत्रह को पे कर दिया, बिल्कुल एग्जैक्टली, मैंने ये ध्यान नहीं दिया, सत्रह को रीपे किया है इसने। तो सो that अगर इसने सत्रह को रीपे किया है और सत्रह इकतीस तीन सत्रह यानी इस डेट पे रीपे कर दिया है, तो यहाँ पे हमारे पास कर्जा था छः लाख, फिर से लोन छः लाख छः लाख, और यहाँ तक हमारे पास लोन रहा छः लाख। हाफ पेमेंट कर दिया, इसके बाद हमारा लोन हो गया स्टार्ट तीन लाख। तो हमारा जो हम निकालेंगे तो क्या रहेगा सर, छः लाख के ऊपर तो हमारा बनेगा ट्वेल्व परसेंट, लेकिन सिर्फ इन ड्यूरेशन के लिए, जो कि हो जाता है हमारा अड़तालीस, फोर्टी एट डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, इसका वन बाय फाइव। और बाकी तीन लाख के लिए आपका सिर्फ बनेगा एक साल का, तो इंटू में आप कर सकते हो ट्वेल्व बाय ट्वेल्व, फर्क कोई नहीं पड़ता, वन बाय फाइव। तो पहले वाले का क्या आ गया इंटरेस्ट फिफ्टी सेवन छः सौ, और दूसरे वाले का कैलकुलेटर नहीं लाए, देखो कैलकुलेटर होना चाहिए हमारे पास, सिर्फ छत्तीस सेवेंटी टू हंड्रेड, तो टोटल हो जाता है चौंसठ आठ सौ, चौंसठ आठ सौ। अब बात करते हैं सर, हमें जो काम कर रहे हैं हम कर रहे हैं बीस और इक्कीस, तो सर चेक करना होगा बीस इक्कीस में लोन वॉज रीपेड और नॉट। तो ये हाउस नंबर वन के लिए कहानी थी, हाउस नंबर टू की कहानी नीचे अलग से उसने दे दी है। तो सर कहता है हाफ वॉज रीपेमेंट, क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला, entire loan of interest current previous year outstanding, सारा आउटस्टैंडिंग है हमारा। तो सर यहाँ पे हमारा एक तो पीसीपी जाएगा, एक करंट ईयर जाएगा। पीसीपी में आ गया चौंसठ आठ सौ और करंट ईयर का आ जाएगा हमारा, करंट ईयर का कैसे निकालेंगे सर, करंट ईयर का निकलेगा तीन लाख पे, क्योंकि तीन लाख ही कर्जा है करंट ईयर में, तो इंटू बारह परसेंट तो छत्तीस हजार। सर चूंकि ये लेट आउट है तो कोई बाउंडेशन है नहीं, छत्तीस हजार, तो ये आ गया एक लाख आठ सौ रुपये, ठीक है। अब दूसरे के लोन की बात कर लेते हैं हम। सर दूसरे के लोन के लिए जगह बना लेते हैं थोड़ा, चलिए हो जाइए स्टार्ट, चलिए हो गया। सर दूसरे का लोन बना लेते हैं येलो कलर से, लोन टू की बात कर लेते हैं, ठीक है, ऐसे ही समझ लेते हैं। कहता है म्युनिसिपल टैक्स पेड किया, ये सब तो इरेलीवेंट है। देयर वाज टू कंस्ट्रक्शन, इकतीस एक अठारह को हुआ स्टार्ट, लोन इसने लिया एक चार चौदह को। अब देख रहे हो कंस्ट्रक्शन करा था इकतीस एक अठारह में, लेकिन लोन लेके बैठा हुआ था वो चौदह में, तो हम यहाँ से लोन टेकन की डेट यही लेंगे एक चार दो हज़ार चौदह में, ठीक है, एक चार दो हज़ार चौदह। इसके बाद कहता है इंटरेस्ट पेबल वॉज, इंटरेस्ट जो पेमेंट किया है हमने, आ, अच्छा बच्चे ज्वाइन हो गए, मैंने ध्यान भी नहीं दिया।
अभिषेक अभी सारी बातें बता देते हैं, जितने बच्चे न्यू स्टूडेंट हैं सारी चीज़ें बता देते हैं अभी, ठीक है। एक चार दो हज़ार चौदह, एक चार दो हज़ार चौदह में interest payable ten percent per annum, entire loan of interest current year और प्रीवियस ईयर आउटस्टैंडिंग, सारा आउटस्टैंडिंग है। सर घर कब कंप्लीट हुआ बनके, यहाँ पे मुद्दे की बात ये है। तो कहता है सॉरी ये ना कंस्ट्रक्टेड है, कंस्ट्रक्टेड का मतलब सर घर बन के कंप्लीट हो गया। तो सर इस दिन लोन लिया, इसके बाद हमारा घर बन के कंप्लीट हो गया इकतीस एक को। तो सर that is इकतीस एक दो हज़ार अठारह की बात करें तो यानी ये सत्रह अठारह बनता है, तो सत्रह अठारह की हमें चिंता नहीं है, हमारा पीसीपी होगा इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह से लेके। तो सर यहाँ से यहाँ तक देखें तो चौदह पंद्रह, पंद्रह सोलह और सोलह सत्रह, सर छत्तीस महीने हो जाते हैं, बड़ी सीधी सी बात है। लोन ले रखा है इसने आठ लाख का, तो आठ लाख इंटू में रेट इसका अलग था दस परसेंट और इंटू में आपका छत्तीस बटे में बारह इंटू में वन बाय फाइव। थोड़ा और साइड कर दिया जाए इसको क्योंकि वो तो चाहिए नहीं, यहाँ विजुअल करवाना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कितने आ गए ये? अड़तालीस हज़ार, और प्लस इसमें जोड़ देंगे करंट ईयर का, that's it's eight lakh into में टेन परसेंट जो कि है अस्सी हज़ार। तो हम यहाँ पे अलग अलग दिखा दें तो एक लाख, तो सर ये आ जाता है हमारा। हम्म, हम्म, हम्म। काफ़ी बच्चे शिवदास पे भी पढ़ते हैं, फिफ्टी सेवन और ये वन ट्वेंटी एट, वो भी नेगेटिव। तो अगर income from house property निकालें from I H P, that is fifty seven four hundred plus minus का one twenty eight minus one twenty eight, आ गया हमारा सत्तर छः सौ। आप फटाफट आंसर को भी वेरीफाई कर लीजिए, आंसर भी वेरीफाई कर लीजिए आप। है किसी के पास टेन ईयर ऑनर्स का बच्चा? ये ऑनर्स के टेन ईयर का सवाल है, ये हमने अभी किया सवाल नंबर कौन सा सवाल है ये? सात।
क्लियर है तो बताइए। सत्तर छः सौ का लॉस। सर सेक्शन 26 नहीं पढ़ाया। हाँ सुबह करवा देंगे, सेक्शन 26 हमारा जो है करा देंगे बिल्कुल। अब कुछ बच्चों से बातें कर लें, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर हम न्यू स्टूडेंट हैं, साढ़े ग्यारह बजे टाइम चेंज नहीं हो सकता। खुशी ये ना देखो आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिल जाएगा, और साढ़े ग्यारह का देखो थोड़ा सा मैं भी डिले हो रहा हूँ इसमें, तो इसका रिकॉर्डेड आपको मिलेगा डेफिनेटली एप्लीकेशन पे विद अच्छे तरीके से। और जो नए बच्चे हैं पहले बेसिक कॉन्सेप्ट करेंगे, और मैं आज या कल के अंदर, क्योंकि अभी मेरे पास देखो दो तीन बर्डन आ गया है। एक तो तीस तारीख को पेपर है एफएम का सेमेस्टर पाँच में, जब आप सेमेस्टर पाँच में जाओगे तो आपके पास फाइनेंशियल मैनेजमेंट होगा, उसका तीस को ही है, तो आज तो इक्कीस तारीख हो गया, नौ दिन बाद पेपर है उसका, तो उनका सिलेबस ऑलरेडी तो कंप्लीट हो गया है दस दिन पहले ही, लेकिन अब उनका सोच रहा हूँ मैं डेली टेस्ट सीरीज या रिवीजन चार्ट, उसमें भी टाइम जा रहा है, तो सुबह टाइम मैं निकाल के इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये अपने लिए मैं एक तरीके से बैकअप बना रहा हूँ कि जितने बच्चों ने कोर्स लिया हुआ है उन सभी का सिलेबस टाइम पे कंप्लीट हो। आपके पास अगर टाइम अवेलेबल है इस बैच में आने के लिए तो मोस्ट वेलकम, आप आ सकते हैं, लाइव सेशन होता ही आप क्वेरी भी पूछ सकते हैं। बट अगर इन केस आप कॉलेज जा रहे हैं या फिर जॉब पे है कोई बच्चा, तो आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेगा। और ऐसा नहीं है कि अगर आपको रिकॉर्डेड मिल गया तो इसके डाउट सेशन नहीं होंगे, इसके भी डाउट सेशन आपके होंगे, तो उसकी टेंशन नहीं लेना है। कुछ बच्चे शिवदास के एप्लीकेशन पे होते हैं तो उनको तो मैं सारे क्वेश्चंस ये वाले प्रोवाइड कर देता हूँ, तो उनको आ, तो कोई दिक्कत ही नहीं हो, तो रिकॉर्डेड ही होती है, वहाँ पे लाइव का ऑप्शन है ही नहीं। तो बस एक यही है सर सिलेबस, मेरा टारगेट है पंद्रह तारीख तक ख़त्म कर देना, क्योंकि एक तारीख, एक या दो तारीख से जो है, दो तीन तारीख जो भी बनता है नेक्स्ट मंथ का, रेगुलर शाम को भी हो जाएगी, सुबह भी लूँगा, तो इजीली हम ख़त्म कर पाएंगे सिलेबस को। बस आप ये ध्यान रखना कि जो क्लासेस डाल रहा हूं ना मैं डेली बेसिस पे, जो बच्चे स्टार्टिंग से कनेक्टेड हैं वो तो भैया छोड़ना नहीं, कहीं आप सोचो एक हफ्ते वेट कर लेते हैं, आप बेशक बीमार हो तो आप ट्यूशन तो नहीं आ रहे, आप वीडियो जरूर देखते रहिए और अपना होमवर्क और क्लास वर्क कंप्लीट करते रहिए। सिलेबस आपको पता नहीं चलेगा, ज़्यादा हैम्पर नहीं होगा, लेकिन लास्ट में करेंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। मेरे ख्याल से सैलरी कितना बड़ा चैप्टर था, फिर कैपिटल गेन भी अभी चल रहा है, हाउस प्रॉपर्टी भी, तो धीरे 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 थोड़ा सा ना ये टफ होता जाता है। साढ़े ग्यारह का टाइम है, अभी साढ़े ग्यारह ही रखेंगे फिलहाल के लिए, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग। और मैं बता दूं कुछ दिनों तक लाइव सेशन नहीं होंगी आपकी, लाइव सेशन 28 तारीख से लेके, यानी 28 से लेके आपका, आप मान के चलिए 28 के बाद 29, 29, टीटीएस में शायद कितनी क्लासेस हो रही है, एक या दो क्लास आपकी छुट्टी रहने वाली है बीच में, लेकिन मैं उसके लिए रिकॉर्ड करूंगा लेक्चर, आपका टाइम खराब नहीं होगा।
सर सिलेबस मैंने बोला बारह तारीख तक कीर्ति ख़त्म हो जाएगा आपका सिलेबस, नो डाउट। और बारह सॉरी पंद्रह तारीख तक, पंद्रह तारीख तक मेरा टारगेट है, क्योंकि फिर मेरे ऊपर बहुत बड़ा बर्डन आ गया है सेमेस्टर वन का भी, सेमेस्टर वन के भी काफ़ी बच्चे हैं तो उनको भी अभी देखना है। तो मैं आप लोगों का सिलेबस भी ख़त्म करूंगा और टेस्ट भी। टेस्ट लेने का अभी हमने एक इम्प्लीमेंट किया है टेस्ट लेने का, जैसे क्लास होता है ना, क्लास के बाद आधे घंटे का टेस्ट रेगुलर बेसिस पे, रेगुलर बेसिस पे अभी मैं सेमेस्टर पाँच के साथ ले रहा हूँ, ऐसे आपके साथ भी टेस्ट लिया जाएगा आगे चल के।